ये हमारा सैमसंग कंपनी के फ्रिज है जो कि side by side है, छः सौ तिरपन लीटर के फ्रिज है। अगर आप इस फ्रिज को परचेस करते हैं तो आप लोगों को स्पेस बहुत बढ़िया देखने को मिल पाएगा। साथ ही साथ ये कन्वर्ट मोड इसमें देखने को मिल पाता है हमें। कन्वर्ट मोड में बेसिकली ये होता है कि आप दोनों जो डोर है हमारा side by side का, एक फ्रीज़र एक फ्रिज, दोनों को फ्रिज बना सकते हैं। बाकी लुक काफ़ी बढ़िया है। 20 साल का कंप्रेसर का वारंटी आपको इस रेफ्रिजरेटर में देखने को मिल पाएगा जो कि side by side का फ्रिज है सैमसंग कंपनी का। उसके अलावा यहाँ पर आपको थ्री स्टार रेटिंग के साथ देखने को मिल पाता है। एनर्जी कंजम्पशन के बारे में बात करें तो पाँच सौ सैंतालीस यूनिट पर ईयर आपको देखने को मिल पाएगा। छः सौ तिरपन लीटर का है। प्लस इसका बॉडी के बारे में बात करें तो ग्रे इसका बॉडी है कलर में। बाकी बहुत बढ़िया तरीके से मजबूती के साथ आपको देखने को मिल पाएगा। नीचे की तरफ हम लोग आएंगे तो यहाँ पर एक छेद टाइप को जाली दिख रहा है। इससे क्या होगा कि बाहर का एयर जो रहता है वो इंटरनली अंदर के साइड में जाएगा, जिससे हमारा कंप्रेसर ओवर हीट नहीं होगा। तो इस तरह से वो दिया गया है। उसके अलावा यहाँ पर थ्री पिन का प्लग है हमारे पास, देख सकते हो आप, जो कि आप फ्रिज को हमारे स्टार्ट करने के लिए वो होता है। यहाँ पर पीसीबी फंक्शन दिया हुआ है, अगर पीसीबी वगैरह को चेक करना है या फिर चेंज करना है तो वहाँ से आप ओपन करके चेंज कर सकते हो। सामने की तरफ आएंगे तो भाई डोर का भी लुक डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है। अंदर का भी चीज़ें मैं आप लोगों को बता देता हूँ। दो डोर है हमारा, लेफ्ट साइड वाला फ्रीज़र सेक्शन है, राइट साइड वाला फ्रिज सेक्शन है। यहाँ पर जो हमारा साइड कवर जो दिया हुआ देख सकते हैं यहाँ पे काफ़ी मजबूत है। दोनों तरफ आपको देखने को मिल पाएगा सामान रखने के लिए। ये जो आप ट्रे देख रहे हो काफ़ी मजबूत ट्रे है, जो कि आप स्पेस के हिसाब से बहुत ही बढ़िया देखने को मिल पाता है। उसके अलावा ये रिंच है, जो रिंच हमारा है वो नीचे में आप जो लेग होता है उसको कम और ज़्यादा कर सकते हैं। ट्विन कूलिंग प्लस का ऑप्शन आपको इसमें देखने को मिल पाएगा, जो फास्ट कूलिंग होता है। ग्लास के बारे में बात करेंगे, जो ये ग्लास है काफ़ी मजबूत गिलास है भाई, ये काफ़ी बढ़िया और काफ़ी टिकाऊ गिलास है। वेट भी आपका दो या तीन किलो इजी वे में ले सकता है, कोई इशू इसमें नहीं आएगा। अंदर के साइड में आप लोगों को एक वारंटी यूज़र मैनुअल बुक मिलता है, जो हमारे फ्रिज के बारे में सारा डिटेल उसमें मेंशन किया हुआ है। स्पेस काफ़ी बढ़िया है फ्रिज वाले सेक्शन में, फ्रीजर के भी सेक्शन में। फ्रिज के सेक्शन में एक स्टिकर इस तरह से आपको देखने को मिल पाएगा, जो कि इसमें आप बता रहे हैं स्मार्ट थिंग एप्लीकेशन अगर मोबाइल में आप डाउनलोड करोगे तो मोबाइल से भी ऑपरेट आप कर सकते हो इस रेफ्रिजरेटर को। बाकी मॉडल सीरियल सारा मेंशन किया हुआ है, छः सौ तिरपन लीटर यहाँ पर भी मेंशन किया हुआ है। टू पॉइंट फाइव एम्पियर लेकर के ये रन करेगा। ये सारा चीज़ आपको इस स्टिकर में देखने को मिल पाता है। ये हमारा फ्रीज़र सेक्शन है। फ्रीज़र सेक्शन में नॉर्मली आपको देखने को मिल पाएगा इस तरह से, देख सकते हैं। स्पेस थोड़ा कम है, मेनली ये पूरा फ्रीज़र सेक्शन है, इसमें आपको आइस जमाने के लिए काम आता है। दो आपको बॉक्स देखने को मिल पाता है और अंदर में आइस क्यूब भी ट्रे देखने को मिल पाएगा। राइट साइड वाले में भी स्पेस है, लेफ्ट साइड में भी स्पेस आपको देखने को मिल पाता है। ये तो आपका अंदर का बात है भाई। अब मैं आप लोगों को ऑन करके भी दिखाऊंगा कि ऑन करने के बाद जो हमारा फ्रिज है वो काफ़ी सुंदर लगता है। एलईडी लाइट का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल पाता है दोनों में, राइट में भी और लेफ्ट में भी आपको एलईडी लाइट। एलईडी लाइट का लाइट बहुत ही बढ़िया होता है, देख सकते हैं यहाँ पर ऑन करने के बाद मैं आप लोगों को दिखा पा रहा हूँ। इसका लाइट काफ़ी बढ़िया रहता है और काफ़ी टिकाऊ लाइट है। ऐसा नहीं कि वो आपको कुछ दिन में ख़राब हो जाएगा, बहुत लॉन्ग टाइम चलने वाला ये लाइट है।
और जिस तरह से आप छेद देख रहे हो अंदर के साइड में, इससे हवा का फ्लो नहीं करता है हमारा कूलिंग करने के लिए। और राइट साइड में टेम्परेचर कंट्रोल है ना, टेम्परेचर कंट्रोल का ईजी वे में सेट कर सकते हैं। जीरो बटन को एक बार प्रेस करोगे तो ये ब्लिंकिंग चालू हो गया। इससे आप इस बटन से प्रेस करोगे तो आपका टेम्परेचर कम होगा। उसके बाद ये थ्री बाई थ्री आ गया है, मतलब आप समझ सकते हो कि दोनों हमारा फ्रिज बन चुका है। उसके बाद दोबारा एरो बटन को प्रेस करोगे तो ये ऑफ भी हो जाएगा फ्रीज़र सेक्शन हमारा। लेफ्ट साइड का जो सेक्शन है वो हमारा ऑफ भी कर सकते हैं आप, जब आपको चाहिए ऑफ करना, बंद करना, कूलिंग नहीं चाहिए तो आप ऑफ कर सकते हो। उसके बाद आप दोबारा प्रेस करोगे तो आपका टेम्परेचर आप बढ़ाओगे तो आपका माइनस जितना लेकर जाओगे आप, माइनस तेईस जो भी आप लेकर जा रहे हो, माइनस बाईस, माइनस तेईस इसका लास्ट है, इसमें आप हाईएस्ट कूलिंग दे सकते हो फ्रीज़र वाले सेक्शन में। और कम करना चाहो तो इस तरह से राइट बटन को प्रेस करके कम कर सकते हो। बीच वाला बटन को दोबारा प्रेस करेंगे तो हम फ्रिज का सेक्शन में आ जाएंगे, देख सकते हैं आप यहाँ पे ब्लिंकिंग चालू हो गया। आप इसको सेटअप कर सकते हैं। आप सेटअप करने के नॉर्मली एरो बटन को इस तरह से प्रेस करना है और वेकेशन मोड हो जाएगा। ये छाता का आइकन है और जितना ही टेम्परेचर कम कीजिएगा उतना कूलिंग ज़्यादा होगा फ्रिज वाले सेक्शन में। देख सकते हैं यहाँ पे स्टार्टिंग वन आ गया, बहुत ही फास्ट कूलिंग करेगा हमारा फ्रिज सेक्शन में। इस तरह से आप इसको करने मतलब सेटअप कर सकते हो। और राइट साइड वाला बटन को एरो प्रेस करिएगा तो आपका एरो जब बढ़ेगा तो कूलिंग नॉर्मल होगा। तो इस प्रकार से आप इजी वे में सेट कर सकते हैं अपने फ्रिज और फ्रीज़र के सेक्शन को। फ्रिज वाला नीचे वाला डोर का है, ये राइट साइड वाले डोर का है, और फ्रीज़र आपका लेफ्ट साइड वाले डोर के लिए। ईजी वे में समझिए किस तरह से फ्रिज को एडजस्ट किया जाता है। उम्मीद करते हैं वीडियो आपको काफ़ी पसंद आया होगा।